शिकार खा रहे चीतों की तरफ एक सैम नाम का हाइना दौड़ा चला आता है। सैम को देख चीता बोलता है, खबरदार अगर एक भी कदम आगे बढ़ाया तो। सैम डर के मारे वही रुकता है और चीतों को घूरने लगता है। एक चीता सैम की तरफ बढ़ते हुए बोलता है, किसको घूरता है, आंख नीची कर, आबंड में रहने का समझा क्या तू? सैम बोलता है, मेरे दोस्त को आने दो, फिर दिखाता मैं तुमको। तभी पीछे से सैम का दोस्त आता है। अपने दोस्त को नजदीक आता देख सैम बोलता है, आ गया तू, चल काम पर लगते हैं। सैम मैदान में आकर कबड्डी कबड्डी करने लगता है। तभी ये चीता कुछ देखकर अपने साथी को बोलता है, भाई कल्टी मार जल्दी यहाँ से। सैम दूसरे चीते के पास जाकर बोलता है, ये हटा साउन की घटा, चल हवा आने दे। दूसरा चीता जाते हुए हाइना को बोलता है, ये शिकार तुमको भी नहीं मिलेगी। हाइना जैसे ही शिकार पर ताव मारने लगते हैं तभी वह एक शेर आता है। हाइना ने शेर को अभी तक देखा नहीं था। शेर नजदीक आकर बोलता है, मे आई ज्वाइन? सैम और उसका दोस्त वहां से कल्टी मारते हैं। दोनों के झगड़े में हमेशा तीसरे का ही फायदा होता है। एग्री करते हो तो लाइक करो। पेड़ पर छुपे तेंदुए के पास एक मादा सुअर चली आती है। चिकनी मादा सुअर को देख तेंदुआ वही क्लीन बोल्ड होता है। मादा सुअर थोड़ी थोड़ी हलचल पर ब्रेक डांस करती है। कुछ सोचकर मादा सुअर जाने लगती है, लेकिन तभी वह रुककर वापस उसी जगह आती है। मादा सुअर का दिल ये जगह छोड़ने को राजी नहीं था और तेंदुए का दिल इस मादा सुअर पर हमला करने को राजी नहीं था। मादा सुअर की पतली कमर और जुल्फों में तेंदुआ उलझ जाता है। तेंदुआ हमला करना ही भूल जाता है। तेंदुए के कानों में तेरी जवानी बड़ी मस्त मस्त है ये गाना गूंजने लगता है। तेंदुआ आखिर जैसे तैसे हमला करने की मुद्रा में आता है। तेंदुआ ऊपर से मादा सुअर के गोरे बदन पर जंप मारने ही वाला था, तभी उसका कदम गलत जगह पड़ता है और उसी की आवाज से मादा सुअर बिजली की रफ्तार से वहां से खिसकती है। पीछे तेंदुआ बोलता है, छे अच्छी शिकार हाथ से छूट गई, काश दिमाग की सुन ली होती तो आज भूखा नहीं सोना पड़ता। इसलिए दोस्तों हमेशा दिमाग की सुनो, दिल का क्या है वह तो पराया है। ये आदमी इस शेर को डराने के मकसद से पीछे से दबे पाँव उसकी तरफ बढ़ता है। पीछे खड़ा दूसरा शेर बोलता है, माँ की आंख, अब ये क्या करने जा रहा है। आदमी चुपके से इस शेर के नजदीक आता है और उसकी तरफ देखने लगता है। शेर ने अभी तक इसको देखा नहीं था। पीछे खड़ा दूसरा शेर इन दोनों को पीछे से घूरता है और बोलता है, ये आदमी पक्का पिटने वाला है आज। तभी अचानक ये शेर इस आदमी को देखता है और डर के मारे एक जगह जंप लगाकर बोलता है, लौड़े डर गया ना मैं। इतना बड़ा शेर होने के बावजूद भी ये डरता है, क्योंकि डरना जिंदगी का वसूल है। ये सुअर की फैमिली अपने घर जा रही थी। रास्ते के किनारे ऊपर एक शेरनी इनका वेट कर रही थी। शेरनी बस मौका तलाश रही थी कि कब सुअर उसके रेंज में आए और कब वह सुअर को पकड़े। लेकिन इस सुअर में बहुत एकता थी, वह आपको आगे पता चल जाएगा। सुअर सिचुएशन को ऑब्जर्व करते हैं और बाईपास के रास्ते अपने घर की तरफ निकलते हैं। सुअर जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो शेरनी हरकत में आती है। शेरनी आगे जाकर अचानक सुअर की पलटन पर अटैक करती है। जो सुअर पीछे थे वह पीछे भाग गए। आगे वाले सुअर पर शेरनी हमला करती है और उसे दबोच लेती है। लेकिन यहीं पर बहुत बड़ा ट्विस्ट आने वाला है। जो सुअर पीछे थे वह भागते भागते अचानक रुकते हैं और वापस शेरनी की तरफ भागते हैं। आप सोचोगे कि ये मौत के मुंह में क्यों जा रहे हैं। सुअर तूफानी रफ्तार से शेरनी को पीछे से ठोकते हैं।
अचानक हुए हमले से शेरनी बावरी होती है और वह सुअर को छोड़कर जंगल में भाग जाती है। इन सुअर ने जिस फुर्ती से अपने साथी को बचाया, उसके लिए एक लाइक तो बनता है बॉस। ओके?